Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं फिज़िक्स का अगला टॉपिक और आप लोगों के विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव नाम के चैप्टर का ये लास्ट टॉपिक है। उसके बाद से आप लोगों का ये जो चैप्टर है वो अच्छे तरीके से से कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, उस टॉपिक का क्या नाम है? Gharelu Vidyut paripath, domestic electrical circuit. यानी कि इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Gharelu Vidyut paripath के बारे में कि हमारे घर में कौन सी बिजली आती है, किस तरह आती है, सारी चीज़ें। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे घर में जो बिजली आती है, लाइट आती है, वो कौन सी धारा होती है? प्रत्यावर्ती धारा होती है कि दिष्ट धारा होती है? देखिए, दिष्ट धारा उसको कहते हैं जिसका मान हमेशा समान रहे। अगर किसी सर्किट से 10 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है ना, तो हमेशा 10 एम्पियर की प्रवाहित होती ही रहेगी, उसको क्या कहते हैं? दिष्ट धारा। और प्रत्यावर्ती धारा उसको कहते हैं जिसका मान बदलता रहे। अगर किसी सर्किट से 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है ना, तो उसके मान में घट बढ़ घट बढ़ होता ही रहेगा, उस धारा को बोलते हैं प्रत्यावर्ती धारा। तो इस चीज़ से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि हमारे घर में जो लाइट आती है, बिजली आती है, वो कौन सी धारा होती है? वो होती है प्रत्यावर्ती धारा। क्या होती है? प्रत्यावर्ती धारा। और उस धारा का 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की आवृत्ति होती है। यानी कि उसका जो विभवांतर, वोल्ट क्या है, विभवांतर ही है ना, इसको आप लोग वोल्टेज समझ सकते हैं। ठीक है, तो 220 वोल्ट का विभवांतर आता है और 50 हर्ट्ज की आवृत्ति आती है। अब बात यहाँ पर आप लोगों के माइंड में खटकी होगी कि आवृत्ति किसे कहते हैं, तो मैं आप लोगों को समझाती हूँ। प्रत्यावर्ती धारा का को कैसे दिखाते हैं? इस तरह कर कर, है ना, इस तरह कर कर दिखाते हैं ना। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, एक मिनट, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक चक्कर लग रहा है ना, एक चक्कर यहाँ से लेकर यहाँ तक एक चक्कर लगा रही है। तो ये जो चक्कर होता है एक सेकंड में जितना लगता है ना, उसको बोलते हैं आवृत्ति। यानी कि एक सेकंड में धारा जितना चक्कर लगाएगी उसको क्या बोला जाता है? आवृत्ति। और हम लोगों के जो घर में बिजली आती है उसकी आवृत्ति कितनी होती है? 50 हर्ट्ज। यानी कि ये एक सेकंड में 50 बार इस तरह कर कर चक्कर लगाती है। समझ में आ रहा है? आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक हर्ट्ज होता है। आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है। जिस तरह द्रव्यमान को किलोग्राम में मापते हैं, लंबाई को मीटर में मापते हैं, बिल्कुल इसी तरह आवृत्ति को हर्ट्ज में मापते हैं। एक जब फेरा लेगी तो एक हर्ट्ज, दो फेरा लेगी यहाँ से लेकर यहाँ तक दो हर्ट्ज, तीन हर्ट्ज। ठीक है, तो हमारे घर में जो लाइट आती है वो एक सेकेंड में कितना फेरा लेती है? इस तरह पचास फेरा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए दो सौ दो सौ बीस वोल्ट का विभवांतर और पचास हर्ट्ज की आवृत्ति हम लोगों के घर में जो बिजली आती है उसकी होती है। अब हमेशा थोड़ा ना दो सौ बीस वोल्ट का ही मतलब लाइट आता है, सिरिंज होता है ना ये लाइट, तो कभी कम कभी ज़्यादा होता ही रहता है। ठीक है, अब सुनिए यहाँ पर ज़रा ध्यान से।
पोल पर से जो लाइट आता है ना, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पोल पर से, पोल देखे हैं ना जिससे लाइट आता है, दो तार आता है, ठीक है, दो तार ऐसे, एक तार से, एक तार ऐसा होता है जिससे बिजली आती है हम लोग के घर में, मतलब धारा आती है, और दूसरा जो तार होता है ना वो होता है जिससे बिजली वापस जाती है, क्योंकि बिजली आ रही है हम लोग के घर में तो वापस जाना भी तो ज़रूरी होता है ना, हम लोग सांस लेते हैं तो छोड़ते भी तो है ना। मान लीजिए यहाँ पर एक मैं आप लोगों को पाइप दे दूँ, ठीक है, और ये एक तरफ से बंद है और मैं कह रही हूँ कि जो जल है इसको इधर से इधर प्रवाहित कीजिए, तो ये प्रवाहित होगा? जल तो यहाँ तक आएगी लेकिन इसके आगे नहीं जा पाएगी। क्यों नहीं जा पाएगी? क्योंकि ये बंद है। जब इसको आप खोलेंगे तब ये जो जल है इधर से इधर प्रवाहित हो रही है या फिर होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जल आ रही थी, पानी आ रहा था, लेकिन जल इधर से इधर प्रवाहित नहीं हो रही थी क्योंकि रास्ता नहीं था। एक और एग्जाम्पल लीजिए, अगर मैं यहाँ पर एक बल्ब रखी और बल्ब से लाकर इस तरह एक स्विच को जोड़ दी ऐसे और एक बैटरी को ऐसे जोड़ दी, ठीक है, इतना ही, ये प्लस टर्मिनल हो गया, ये माइनस टर्मिनल हो गया। स्विच को ऑन की, ऑन करने के बाद ये जो धारा है इस बैटरी से धारा प्रवाहित होगा और इस बल्ब में जाएगा, तो क्या ये बल्ब जलेगा? ये बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा। क्यों नहीं जलेगा? इसलिए नहीं जलेगा क्योंकि इससे तो धारा इस तरह होकर इस बल्ब में जाएगी, इस तरह जाएगी ही, लेकिन उसके बाद इसके आने का रास्ता बंद है, ठीक है, और जब आने का रास्ता बंद है इसीलिए आप लोगों का बल्ब नहीं जलेगा। अब इसके रास्ते को कंप्लीट कीजिए, आने वाले रास्तों को भी। अब इस तरह लाकर तार ऐसे जोड़ देंगे ना, तो अब धारा जो है इधर से आ रही थी, अब इधर से जाएगी भी। आने और जाने के रास्ते मिल जाने की वजह से ये आप लोगों का जो बल्ब है वो जलेगा, ग्लो करेगा। लीजिए जल गया, ठीक है। तो आना और जाना लगा रहना चाहिए। तो उसी तरह एक तार होता है जिससे धारा आती है हम लोग के घर में, उस तार को बोलते हैं विद्युन्मय तार। क्या बोलते हैं? विद्युन्मय तार, जो कि रेड कलर से उस तार को दिखाते हैं, मतलब उस पर जो कवर चढ़ा रहता है वो रेड कलर का होता है। और यही जो विद्युतमय तार होता है इसी को आप लोग क्या बोलते हैं? इसी को आप लोग लाइव वायर भी बोलते हैं, जिंदा तार भी बोलते हैं, फेज बोलते हैं इसी तार को, garm taar, हॉट तार, मेन, सब इसी को बोलते हैं, ठीक है। तो ये विद्युतमय तार हो गया। और जिससे धारा वापस जाती है, वापस लौटती है, उस तार को बोला जाता है उदासीन तार, ठीक है, उदासीन तार। और इस तार को आप लोग न्यूट्रल भी बोलते हैं, thanda tar भी बोलते हैं, कोल्ड भी बोलते हैं इस तार को, वापस लौटने वाली तार को। और इसका रंग नीला, पीला, काला कोई भी हो सकता है, रेड कलर को छोड़कर। और उसके बाद से एक होता है earthing tar, जिसको भूसंपर्कित तार भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हरा कलर का हमेशा रहता है, ठीक है। लाल और हरा को छोड़कर जो भी कलर का रहेगा ना वो उदासीन न्यूट्रल रहेगा, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है।
अब आप लोगों का मान लीजिए यहाँ पर घर है, स्वीट सा होम है आप लोगों का ऐसे, ठीक है, प्यारा सा आप लोगों का घर है। इसमें आप लोगों को इसको लेकर जाना है, आप लोगों को लाइट जलानी है, तो आप अपने घर के बोर्ड, जो मेन बोर्ड होता है, इस बोर्ड में क्या करते हैं, ये जो आप लोगों का फेज़ तार होता है जिससे धारा बिजली आती है, उसको लाकर इस तरह जोड़ देते हैं और एक न्यूट्रल ले लेते हैं, यानी कि आ रही है धारा तो उसको जाने के लिए भी तो रास्ता चाहिए, तो एक न्यूट्रल ले लेते हैं ऐसे, और फिर आप अपने घर में लेकर चले जाते हैं। मान लीजिए इस घर में आप लोगों का पंखा है, ठीक है, फ्रीज़ है, ये फ्रीज हो गया, ये आप लोगों का पंखा हो गया, ठीक है, कूलर हो गया, जो भी एटसेट्रा जो भी आप जलाना चाह रहे हैं वो आप जलाइए और चलाइए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं आप लोग, इसको, इन दोनों तार को, सॉकेट देखे ना, सॉकेट एक स्विच होता है, एक सॉकेट होता है। देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, इस तरह का आप सॉकेट देखे होंगे, ठीक है, इसमें दो होल इस तरह होता है, ठीक है, एक मिनट, दो होल होता है, देख रहे हैं। वैसे वो ऐसे भी सॉकेट आता है ये वाला कर कर, ठीक है, जिसमें तीन होल होता है, वो भी मैं बताऊंगी, टेंशन नहीं लीजिए, हर एक एक चीज़ मालूम चलेगा। earthing tar भी बताना है अभी, हर चीज़ सब रखिए, सब कुछ मालूम चलेगा। तो इस सॉकेट में क्या किया जाता है कि ये जो आप लोगों का फेज़ आ रहा है ना, मेन बोर्ड से फेज़ को लाकर इसमें जोड़ दिया जाता है, और जो आप लोगों का एक न्यूट्रल होता है उसको लाकर इसमें जोड़ दिया जाता है, ठीक है। इस सॉकेट में दोनों तार जुड़ गया। अब होता क्या है, मान लीजिए आप लोगों का फ्रीज है, फ्रिज से दो तार निकला रहता है और एक तार उसका जो चार्जर होता है प्लग, उसको लाकर एक फेज़ में और एक न्यूट्रल में लाकर जोड़ दिया जाता है। अब देखिए इससे धारा आएगी, ठीक है, और इस फ्रिज में जाएगी और इस फ्रिज आपका चलेगा बहुत अच्छा से, आप उसमें जो भी सामान रखे उसको ठंडा रखेगा और फिर इससे जो धारा है वापस फिर ऐसे चली जाएगी, यानी कि जाने और आने का रास्ता इसको मिल गया है आराम से। आप लोगों का अच्छा से इस जो भी चलाना है, फ्रिज चलाइए, पंखा चलाइए, एसी कूलर जो भी चलाना है चलाइए, वो आप लोगों का चलेगा, आने जाने का रास्ता रहना चाहिए, ठीक है। अब एक और बात, एक पॉइंट और आप लोगों को जानना ज़रूरी होता है कि लाइट क्यों मारता है हम लोगों को, करंट क्यों मारता है, क्योंकि हमारे बॉडी से न्यूट्रल मिल जाता है, इसीलिए जब भी, भी धारा को हमारे बॉडी से जाने का रास्ता मिल जाएगा ना, तभी आप लोगों को करंट मारेगा, तभी लाइट मारेगा। आप जाकर इस मेन तार को छू दिए और आपका मतलब इस फेस तार को छू दिए और आपका पैर क्या है ज़मीन से जुड़ा हुआ है, मतलब छू रहा है, टच हो रहा है, तो फिर आप लोगों को लाइट मारेगा। अगर सिर्फ मान लीजिए यहाँ पर दो पोल हैं, एक पोल ये है और ये दूसरा पोल है, ठीक है, ज़रा समझिएगा, ये हो गया आप लोगों का मेन तार, मान लीजिए मेन तार को मैं दिखा रही हूँ और ये आपको का हो गया न्यूट्रल तार, ठीक है।
ध्यान से सुनिएगा, ये जो मेन तार है ना, अगर इसको आप लोग क्या करेंगे, इस तरह टंगा कर लटक जाएंगे ना, इस इसको पकड़ कर लटक जाएंगे, ठीक है, तो आप लोगों को लाइट नहीं मारेगा। इसलिए लाइट लाइट नहीं मारेगा क्योंकि आप कहीं से भी न्यूट्रल से नहीं जुड़े हैं ना, आप इस तार को टच कर रहे हैं ना आप ज़मीन को टच कर रहे हैं, आपको लाइट नहीं मारेगा। लेकिन जैसे ही आपका ये जो हाथ है इस न्यूट्रल तार में टच किया, यानी कि जाने के रास्ते में टच करेगा ना, तो आपके बॉडी से जो इस तार से धारा घुसी थी आपके बॉडी में, अब उसको जाने का रास्ता मिल जाएगा जैसे ही आप न्यूट्रल तार को टच करेंगे तो, ठीक है। तो अब आप लोगों को लाइट मारेगा। क्यों मारेगा? क्योंकि उसको जाने का रास्ता मिल गया न्यूट्रल तार से, आप टच किए न्यूट्रल तार को तब। या फिर आप इसको टच नहीं कर रहे हैं, आपका ज़मीन, आपका जो पैर है ना वो ज़मीन में, इस ज़मीन में क्या हो गया, टच हो गया। तो जब आप लोगों का पैर ज़मीन में टच हो जाएगा ना, तो पैर तो सबसे बड़ा न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों का पैर ज़मीन में टच होगा, आपके अंदर जो धारा बह रही थी, आपके अंदर जो मतलब करंट घुसा हुआ था, अब उसको जाने का रास्ता मिल जाएगा पृथ्वी तक, ठीक है। तो इससे होकर आप लोगों के आप लोगों के शरीर से होकर क्या हो जाएगा, वो पृथ्वी तक जाएगा, और इसी से आप लोगों को फिर से आप लोगों को बहुत अच्छा खासा क्या करेगा, करंट मारेगा, ठीक है, उड़ जाएंगे एक बार में आप लोग। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या समझ में आ गया कि जब भी, भी आप लोगों के बॉडी से बॉडी से न्यूट्रल मिलेगा या फिर धारा को जाने का रास्ता मिलेगा, आप लोगों को करंट मारेगा। इसीलिए आप कोई भी तार को छुएंगे ना तो क्या करेगा, अगर जाने का रास्ता है, पैर आप लोगों का ज़मीन पर है, तो आप लोगों को लाइट मारता है। देखते हैं जो इलेक्ट्रीशियन होते हैं, मिस्त्री जो लाइट को बनाने आते हैं, वो हाथ में ग्लव्स पहन लेते हैं, दस्ताना, और तब जो भी काम करना रहता है वो फेज़ न्यूट्रल को छूते रहते हैं। और वो ग्लव्स इसलिए पहने रहते हैं ताकि जब वो तार को छुएं, मेन तार को छुएं, तो उनसे मतलब उनके बॉडी में विद्युत धारा ना जा पाए, ठीक है, और जिससे उनको लाइट ना मारे। लेकिन कुछ इलेक्ट्रीशियन ऐसे होते हैं जो ग्लव्स को नहीं पहनते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं, वो प्योर प्लास्टिक का चप्पल पहनते हैं और चप्पलवे पर खड़ा होकर काम करते हैं, मेन तार को छूना रहता है तो छूते हैं। उससे क्या होगा, जब उनके अंदर बॉडी में इलेक्ट्रिक करंट घुस जाएगी तो जाने का रास्ता नहीं मिलेगा, क्योंकि वो डायरेक्ट पृथ्वी के संपर्क में थोड़ो ना है, टच में थोड़ो ना है, वो तो चप्पल पहना है प्योर प्लास्टिक का, ठीक है। लेकिन अगर वही रबड़ का पहने रहेगा ना तो मार देगा उसको लाइट, ठीक है, प्लास्टिक का चप्पल पहना रहता है। इसीलिए होता क्या है, वो धारा उसके शरीर से वापस लौटने का रास्ता नहीं मिलता है, वो बच जाता है। लेकिन अगर उस इलेक्ट्रीशियन को कोई दूसरा इंसान टच करेगा ना, छुएगा ना, अगर वो चप्पल नहीं पहना है या फिर वो रबड़ का चप्पल पहना है, तो दोनों को उड़ा देगा, दोनों को मारेगा लाइट, ठीक है। तो ये हो गया, आप लोगों को ये जानना ज़रूरी था कि लाइट को बॉडी से जाने का, वापस लौटने का रास्ता मिल जाता है तो लाइट मारता है। अब देखिए कुछ और चीज़ें मैं आप लोगों को बताती हूँ। कभी-कभी होता क्या है, मैं यहाँ पर बता दे रही हूँ, ठीक है। हाँ, तो देखिए कभी-कभी होता क्या है कि ये आप लोगों का फ्रिज जो होता है ना, जिससे दोनों तार ये निकले रहते हैं ऐसे, एक फेज़ और एक न्यूट्रल ऐसे, और आकर ये सॉकेट में लगे रहते हैं, ये दो प्लग वाला जो है इस तरह आकर ऐसे जुड़े रहते हैं। तो होता क्या है, कभी-कभी ये जो तार होता है ना ये कट जाता है और कटने के बाद ये फ्रिज के बॉडी में टच होने लगता है। तो इससे जो धारा है मेन से तो इस फ्रिज में जाएगी और फ्रिज में जाने के बाद न्यूट्रल उसको वापस ला लेगा, लेकिन ये जो तार फ्रिज के बॉडी से टच कर रही है, टच होने की वजह से बॉडी में ये पूरा फ्रिज जो है ना वो खुद फ्रिज बन जाएगा, मतलब इस फ्रिज के बॉडी में भी धारा बिखर जाएगी, ठीक है, लीकेज कर जाएगी। और इससे होगा क्या, जैसे ही आप लोग फ्रिज को जाकर टच करेंगे तो क्योंकि फ्रिज के पूरे बॉडी में धारा बिखरी हुई है तो आपको भी क्या करेगा, लाइट मारेगा। तो इसी के बचाव के लिए आप लोग लगाते हैं earthing tar. ये क्या होता है, पृथ्वी ज़मीन को 10-15 फीट गड्ढा कर कर, जितना ही ज़्यादा आप गड्ढा करेंगे उतना ही आप लोगों का earthing tar जो है ना वो अच्छा रहेगा, ठीक है। गड्ढा कर कर उस धातु की प्लेट से तार को निकाला जाता है। और हाँ, याद रहे कि earthing tar हमेशा हरा कलर का होता है। तो मान लीजिए ये आप लोगों का ज़मीन है, ज़मीन को ऐसे दिखाते हैं और इससे आप लोग क्या कर दिए, earthing tar को ऐसे ला दिए हैं, ठीक है। ये earthing tar आ गया है, मैं ब्लू मार्कर से बनाई हूँ, इसको आप लोग हरा समझिए ना। मान लीजिए ये earthing tar आ गया है। अब होता क्या है कि आप लोग देखते हैं ये 3 होल वाला सॉकेट जिसमें 3 ठो होल होता है, 1 2 3, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि एक होल में तो आप लोग यहाँ से फेज़ को लेकर चले आएंगे, दूसरे होल में न्यूट्रल को लेकर चले आएंगे ऐसे, ठीक है। और जो ये ऊपर वाला तीसरा हो-, होल होता है उसमें ले जाकर इस फेज को जोड़ देते हैं, सॉरी इस अर्थिंग को जोड़ देते हैं, अर्थिंग वाले तार को, ठीक है। अब यहाँ पर भी फ्रिज में क्या होता है मैं आप लोगों को बताती हूँ। अब देखिए होता क्या है, आप लोग वो 3 प्लग देखे हैं, ऐसे रहता है जिसमें 3 ठो ऐसे निकला रहता है, एक मोटा और लंबा होता है, दूसरा एक छोटा रहता है ऐसे, और दोनों ये छोटा ही होता है, ठीक है। ये 3 ठो होल वाला प्लग रहता है। इसमें क्या किया जाता है, ये आप लोगों का फ्रिज का एक जो मेन तार आ रहा है उसको लाकर एक इसमें जोड़ दिया जाता है, एक न्यूट्रल को लाकर इसमें जोड़ दिया जाता है, और एक तीसरा तार निकाला जाता है फ्रिज के बॉडी से टच कराकर यहाँ से, ठीक है, और इसको लाकर इसमें जोड़ दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, आप जैसे ही इस प्लग को इस सॉकेट में लगाएंगे तो यहाँ से तो आप लोगों का आ रहा है मेन, और इसमें जो इसमें आप लोग लगाएंगे तो इससे मेन होकर क्या होगा, धारा आपके फ्रिज में चली जाएगी और फिर वापस धारा लौट कर इस रास्ते से चली जाएगी न्यूट्रल से। और जो फ्रिज के बॉडी में धारा क्या हुआ, बिखरा हुआ है, जो कि फ्रिज एक फेज बना हुआ है, उसकी उसके टच में कौन है, ये वाला तार। तो इससे जो फ्रिज के बॉडी में जो धारा बिखरा हुआ है, इलेक्ट्रिक करंट बिखरी हुई है, वो जितने भी करंट होती है ना इस रास्ते से, इस तार के रास्ते से होकर ये आप लोगों के earthing tar से होकर ज़मीन में चली जाती है। तो देखिए यहाँ पर जो बिखरा हुआ धारा था वो इस रास्ते से होकर earthing tar के माध्यम से कहाँ चल गया, ज़मीन में, ठीक है। और इससे अब जाकर आप लोग फ्रिज को छुएंगे तो आप लोगों को झटका नहीं मारेगा, क्योंकि जितना भी बिखरा हुआ धारा था उसको कौन लेकर चला गया, ये earthing tar ज़मीन में लेकर चला गया। अब आप लोगों को करंट नहीं मारेगा, ठीक है। इसीलिए थ्री प्लग लगाया जाता है करंट नहीं मारने के लिए। अब तो फ्रिज में देता ही है, ऑलरेडी थ्री प्लग देता है या फिर आयरन में देता है, ठीक है, ताकि लाइट ना मारे, ठीक है। अब देखिए मैं आप लोगों को क्या बताई थी कि पोल से दो तार आते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक पोल हो गया, ये दूसरा पोल हो गया, ठीक है। और एक होता है उसमें न्यूट्रल दौड़ता है और एक आप लोगों का कौन सा दौड़ता है, फेज दौड़ता है। इन दोनों तार को अगर दौड़ाया जाए, मतलब मान लीजिए एक गांव है, उस गांव में जगह जगह पर पोल लगाकर और इन दोनों तार को दौड़ा दिया जाए और सभी लोग जितने भी उस गांव में लोग घर है वो सभी घर के लोग क्या करेंगे, यही एक फेज से अपने घर में लाइट जलाएंगे। मतलब सारा गांव के सभी घर जो है सभी एक ही फेज पर टूट पड़ेंगे। तो इस तार पर क्या हो जाएगा, इस फेज वाले तार पर लोड ज़्यादा पड़ जाएगा और इससे ट्रांसफार्मर जलने का खतरा रहता है। और इसीलिए आप लोगों का एक फेज न दौड़ाकर दो या फिर तीन फेज दौड़ाया जाता है, ताकि एक गांव में एक गांव में कुछ एरिया के लोग पहले वाले फेज से अपने घर में लाइट ले ले और कुछ एरिया के लोग दूसरे वाले फेज से लाइट ले ले और कुछ एरिया के लोग तीसरे वाले फेज से लाइट ले ले, और इस तरह ट्रांसफार्मर पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ता है और जलने का खतरा नहीं रहता है, उस तरह बैलेंस बना रहता है। तीन ठो फेज दौड़ा दिया जाता है। अब देखिए कितना तार है, एक दो तीन चार, चार तार आता है, ठीक है, तीन फेज का और एक न्यूट्रल का, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया। कहीं कहीं होता है ना तीन ही तो तार दौड़ाया जाता है, दो तो फेज का और एक न्यूट्रल का, ठीक है। अब यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। अब कुछ टॉपिक्स बचा है, मैं आप लोगों को समझाती हूँ, पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए जरा समझते हैं अतिभारण को। देखिए कोई तार है जिसमें से दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो सकती है, मतलब उसका कैपेसिटी कितना है, दो एम्पियर का करंट प्रवाहित करना, ठीक है। अब इसमें आप लोग एक मान लीजिए फ्रीज जोड़ दिए लाकर, ठीक है, जो कि क्या है, पंद्रह एम्पियर का है, ठीक है, मतलब इसको चलने के लिए पंद्रह एम्पियर चाहिए। अब बताइए इसकी कैपेसिटी दो एम्पियर है और फ्रिज को चाहिए पंद्रह एम्पियर, तो फ्रिज इसी से ना पंद्रह एम्पियर मांगेगा और ये जो तार है वो पूरा कोशिश करेगा कि हम पंद्रह एम्पियर दे दें, और इसी चक्कर में जो तार होता है वो जल जाता है और इसी घटना को बोलते हैं हम लोग अतिभारण, ठीक है, समझ में आ गया। अब आगे देखिए लघुपतन किसे कहते हैं। इसमें क्या होता है, जो दोनों तार रहते हैं एक फेज और न्यूट्रल, जो एक ही में इस तरह लपेटे रहते हैं, मैं आप लोगों को मान लीजिए ये न्यूट्रल हो गया और ये हो गया आप लोगों का फेज़, ठीक है, एक ही तार में ए, दोनों तार ऐंठे हुए रहते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, जब नए रहते हैं तो उनके कवर के हटने का तो कोई खतरा नहीं रहता है, जब उस पर धीरे धीरे पानी धूप पानी धूप पड़ने लगता है तो उसके वजह से उसमें अकड़ आ जाती है और वो कहीं कहीं से उनका कवर टूट जाता है, कवर टूटता है, ठीक है। मान लीजिए आप लोगों का फेज़ हो गया, इसका कवर छिल गया, टूट गया कहीं से, और यहाँ से नहीं, मान लीजिए यहाँ से टूट गया, ठीक है, यहाँ से, और फिर न्यूट्रल का भी मान लीजिए यहीं से टूट गया, ठीक है, दोनों का टूट गया, तो इन लोगों का कवर टूट गया लेकिन अंदर का जो तार है वो नंगा हो जाता है। तो ये आप लोगों का जो न्यूट्रल का तार है और ये आप लोगों का फेज तार है, ये दोनों एक दूसरे के डायरेक्ट टच में आ जाते हैं। टच में आने की वजह से यहाँ पर प्रतिरोध जो होता है आर, रुकावट, वो जीरो हो जाता है और धारा का मान जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इन्फिनाइट हो जाता है। और इसके वजह से इस तार में जितना हो सके दम लगाकर धारा बहता है। और इसके आगे आप जो कुछ भी लगाए हैं, मान लीजिए पंखा लगाए हैं तो पंखा उड़ने जलने का खतरा रहता है, या फिर एसी जो कुछ भी लगाए हैं वो आप लोगों को जलने का खतरा रहता है और वो जल जाता है। तो इसी घटना को बोलते हैं हम लोग लघुपतन। आगे समझिए फ्यूज़ को। देखिए फ्यूज़ एक ऐसी युक्ति होती है ना जो अतिभारण और लघुपतन से हमको बचाती है। देखिए मान लीजिए आप लोगों के घर का मेन बोर्ड हो गया, जिससे आप एक फेज तार को लेकर आए हैं, ऐसे घर में लेकर चले गए हैं, और एक आप लोगों का न्यूट्रल है, ठीक है, और इसमें आप लोग पंखा चला रहे हैं, एसी चला रहे हैं, कूलर चला रहे हैं, जो कुछ भी चलाना है जलाना है वो जला रहे हैं, ठीक है। तो अभी नॉर्मल वे में धारा इधर से इधर प्रवाहित हो रहा है तो आप लोगों का एसी, पंखा, कूलर सब कुछ चलेगा। लेकिन जैसे ही इधर से धारा का मान बढ़ा, वोल्टेज बढ़ेगा, जैसे ही ज़्यादा वोल्टेज होगा आप लोगों का इधर दो जो कुछ भी जल चल रहा है या फिर जल रहा है ना, वो भड़ाक भुड़ुम कर कर जल जाएगा, ठीक है। तो इस घटना से बचाने के लिए हम लोग लगाते हैं फ्यूज़। तो इसको कैसे लगाया जाता है, ये आप लोगों का फेज तार होता है ना, इसके श्रेणी क्रम में मैं आप लोगों को बताती हूँ कैसे। देखिए ये आप लोगों का फेज तार आ गया और इसको यहीं तक लाकर रोक दिया जाता है और फिर यहाँ से लेकर एक ऐसे चला जाया जाता है। अभी इसमें से धारा आएगी, बिजली आएगी तो क्या इधर जाएगी? नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि बीच में से परिपथ टूटा हुआ है और इन्हीं दोनों के बीच क्या कर दिया जाता है, फ्यूज़ को लाकर जोड़ दिया जाता है। फ्यूज़ इस तरह से होता है, देखिए ऐसे, और इसमें दो पिन ऐसे निकला हुआ रहता है ऐसे, ठीक है। और इसके बीच ये लेड का तार होता है और ये लेड का तार ऐसा तार होता है जिसका गलनांक बहुत ही कम होता है, मतलब इसको थोड़ा हीट मिलेगा ना तो ये गल कर टूट जाता है, ठीक है। तो इसी को लाकर यहाँ पर ऐसे लाकर ऐसे जोड़ दिया जाता है, तो ये लेड तार है, इसको ज्वाइंट कर देता है। अब इसमें से बिजली जाएगी तो आप लोगों को पंखा संखा सब चलेगा। और अगर वोल्टेज बढ़ा तो इस तार से होकर भी जाएगा ये बिजली, तो वोल्टेज बढ़ेगा ना तो यहाँ पर क्या होगा, इस लेड को मालूम चल जाएगा कि वोल्टेज बढ़ गया, अरे मतलब गर्म, उसको उष्मा मिलने लगेगा और उष्मा मिलने की वजह से क्या होगा, यहाँ से ये टूट जाती है गल कर। अब देखिए इसमें से कितना भी धारा आएगी, इधर जाएगी नहीं जाएगी। अब यहाँ पर आप लोग का पंखा, एसी, कूलर जो भी है वो बच जाता है। या फिर अतिभरण भी हो जाता है। मान लीजिए ये आप लोगों का एसी, पंखा, कूलर या फिर रेफ्रिजरेटर जो कुछ भी है वो ज़्यादा लोड डाल रहा है तार पर, ठीक है, तो भी उससे बच जाता है। या फिर लघुपतन भी हो रहा है, कहीं शॉर्ट सर्किट हो गया, आ, आ, क्या हो गया, फेज तार और न्यूट्रल तार एक दूसरे से मतलब डायरेक्ट टच में आ गए, तो उससे भी ये फ्यूज़ बता दे बचा लेता है, ये टूट जाता है यहाँ से और लाइट कट जाती है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का फ्यूज़। ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव नाम का, ये कंप्लीट होता है। फिजिक्स के हिसाब से ये चैप्टर नंबर फाइव था और साइंस के बुक के हिसाब से ये चैप्टर नंबर थर्टीन या इनकी तेरह था। अभी भी आप लोगों को लग रहा है कि मैं इसमें कुछ बताना भूल गई हूँ, कुछ टॉपिक छूट गया है, तो आप लोग हमें कमेंट कर कर बता सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।